आज हम बनाएंगे आम का चटपटा खट्टा मीठा अचार, वो भी एकदम जूसी। इस अचार की खास बात यह है कि इसे बनाने के लिए हमें तेल की आवश्यकता बिल्कुल नहीं होगी। फिर भी आप इस अचार को पूरे एक से दो सालों के लिए स्टोर कर सकते हैं। बहुत ही स्वादिष्ट ये अचार बनता है। तो चलिए इस अचार को बनाना शुरू करते हैं। नमस्कार, nishamadhurima Recipes में आप सभी का स्वागत है। यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं, पहली बार आए हैं, तो कृपया हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और हमारे आने वाले नए वीडियोस की जानकारी तुरंत पाने के लिए बेल के बटन को भी दबा दीजिए। आम का खट्टा मीठा जूसी अचार बनाने के लिए हमने यहाँ आधा किलो कच्ची कैरी ले ली है। इन्हें अच्छे से धोकर पोंछकर इनके छिलके निकाल लिए हैं और इस तरह से छोटे टुकड़ों में काट लिया है और गुठलियों को हटा दिया है। आप चाहे तो गुठलियों के साथ भी इसका अचार बना सकते हैं या फिर मेरी तरह गुठलियों को हटाकर भी आप अचार बना सकते हैं। आम के टुकड़ों को हमने एक बाउल में निकाल लिया है। अचार बनाने के लिए आप कोई भी कांच का या फिर सिरेमिक का कंटेनर ले सकते हैं या फिर स्टेनलेस स्टील के कंटेनर में भी इसे बना सकते हैं। हमने यहाँ 500 ग्राम कच्ची कैरी ली थी। इसी के अंदाज से हमने यहाँ 500 ग्राम चीनी ली है। अभी हम कैरी के टुकड़ों में चीनी डालेंगे, इसे अच्छे से मिला देंगे। साबुत चीनी की जगह आप पिसी हुई चीनी भी ले सकते हैं या फिर गुड़ से भी इस अचार को बना सकते हैं। फ्रेंड्स, इस अचार को आप पारंपरिक तरीके से भी बना सकते हैं। यदि आप इसे पारंपरिक तरीके से बनाना चाहें तो आपको क्या करना है, जब हम आम के टुकड़ों में चीनी डालते हैं इसी समय आपको इसमें सारे मसाले डाल देना है और इसे एक कपड़े से बांधकर पाँच से छः दिनों के लिए धूप में रख देना है। पाँच से छः दिनों में ही आम का खट्टा मीठा जूसी अचार बनकर तैयार हो जाएगा। अभी मैंने इसे अच्छे से मिला दिया है। इस पर अभी हम एक ढक्कन रखेंगे और इसे तीन से चार घंटों के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे। चार घंटे पूरे हो चुके हैं, आप देख सकते हैं चीनी अभी लगभग घुल चुकी है, अच्छे से इसकी चाशनी बन गई है। इसी समय अभी हम इसे पकाना शुरू करेंगे। अचार पकाने के लिए हमने यहाँ एक स्टेनलेस स्टील का मोटे तले का पतीला गैस पर रखा है। इसी तरह से आपको भी ले लेना है। अभी हम इसे मीडियम टू लो फ्लेम पर पाँच से छः मिनट तक पका लेंगे ताकि ये कैरियाँ अच्छे से सॉफ्ट हो जाए। फ्रेंड्स, आपको एक बात का ध्यान रखना है, अचार पकाने के लिए आपको लोहे की या फिर हो सके तो एल्यूमिनियम की कढ़ाई भी नहीं लेना है। स्टेनलेस स्टील की कढ़ाई आम का अचार पकाने के लिए सबसे अच्छी होती है। पाँच से छः मिनट पूरे हो गए हैं। अभी आप देख सकते हैं ये आम के टुकड़े अच्छे से सॉफ्ट हो चुके हैं। अभी हम इसमें मसाले डालेंगे। आधा छोटा चम्मच मेथी दाना का पाउडर डालेंगे, एक चम्मच भुना हुआ ज़ीरा पाउडर डालेंगे, एक बड़ा चम्मच हम इसमें मोटी वाली सौंफ डालेंगे। सौंफ डालने से अचार का टेस्ट बहुत अच्छा आता है। आधा छोटा चम्मच अजवाइन डालेंगे, एक बड़ा चम्मच सेंधा नमक डालेंगे। इसकी जगह आप सादा वाला नमक भी डाल सकते हैं। क्योंकि आज हम खट्टा मीठा अचार बना रहे हैं तो इसमें नमक की मात्रा थोड़ी कम ही डलेगी। एक चौथाई छोटा चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे। एक बड़ा चम्मच काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डालेंगे। इससे अचार का कलर बहुत अच्छा आता है। यदि आपको थोड़ा तीखा अचार पसंद हो तो आप लाल मिर्च की मात्रा बढ़ा भी सकते हैं। एक चौथाई छोटा चम्मच हींग डालेंगे। सारी चीज़ों को अच्छे से मिला देंगे। मैं इसमें काला नमक डालना भूल गई थी। एक चौथाई छोटा चम्मच काला नमक डालेंगे। सारी चीज़ों को अच्छे से मिला देंगे। गैस की फ्लेम को मीडियम रखेंगे और इसे फिर से चार से पाँच मिनट के लिए हम पका लेंगे। इसे पकाते समय आपको एक बात का ध्यान रखना है, इसे बीच बीच में चलाते रहना है। इसे तले से बिल्कुल भी जलने नहीं देना है और गैस की फ्लेम को बिल्कुल भी नहीं बढ़ाना है धीरे धीरे ही इसे पकाना है। अचार को पकते हुए अभी चार से पाँच मिनट पूरे हो गए हैं। अचार बहुत ही अच्छे से पक चुका है, आप देख सकते हैं आम के टुकड़े एकदम सॉफ्ट लग रहे हैं और एकदम ट्रांसपेरेंट हो गए हैं। ये चाशनी भी अभी काफ़ी गाढ़ी हो गई है और इसका रंग भी आप देख सकते हैं, बहुत ही प्यारा रंग आया है। हमें इसे इससे ज़्यादा नहीं पकाना है, वरना ये आम के टुकड़े बहुत ज़्यादा सख्त हो जाएंगे, जिसकी वजह से अचार का टेस्ट फिर अच्छा नहीं आएगा। अभी हम गैस बंद कर देंगे और इसे ठंडा होने के लिए रख देंगे। अभी हमारा अचार पूरी तरह से ठंडा हो गया है। आप देख सकते हैं ठंडा होने के बाद इसका रंग और भी निखर कर आया है और ये चाशनी अभी और थोड़ी गाढ़ी हो गई है। बस हमें इसे इतना ही पकाना होता है। हमारा आम का खट्टा मीठा जूसी अचार बनकर तैयार है। आप इस अचार को रोटी पराठा या किसी भी स्नैक्स के साथ खा सकते हैं और बच्चों को तो ये अचार बहुत ही ज़्यादा पसंद होता है। फ्रेंड्स, अचार को परफेक्ट बनाने के लिए आपको कुछ बातों का ध्यान रखना है, जैसे कि आपने जितनी कैरियाँ ली है उतनी ही मात्रा में आपको चीनी लेना है। इसमें नमक की मात्रा थोड़ी कम ही डलती है, इसलिए नमक डालते समय भी ध्यान रखें। अचार को पकाते समय भी आपको एक बात का ध्यान रखना है, बहुत ज़्यादा नहीं पकाना है, वरना आम के टुकड़े बहुत ज़्यादा सख्त हो जाते हैं, जिससे कि अचार फिर खाने में अच्छा नहीं लगता है। और ये चाशनी यदि पकाते समय ही बहुत ज़्यादा गाढ़ी हो जाती है तो ठंडी होने के बाद एकदम सख्त हो जाती है। इसीलिए इसे पकाते समय थोड़ा ध्यान रखें और पेशेंस से ही इसे पकाएं। आम का खट्टा मीठा जूसी अचार बनकर तैयार है। आप इस अचार को रोटी पराठा या किसी भी स्नैक्स के साथ खा सकते हैं और बच्चों को तो ये अचार बहुत ही ज़्यादा पसंद होता है। अचार तो बनकर तैयार हो गया है। आप इसे पूरे दो सालों के लिए स्टोर करके रख सकते हैं। तो आइए जानते हैं अचार स्टोर करने के टिप्स के बारे में। अचार स्टोर करने के लिए वैसे तो आप कोई भी एयर टाइट कंटेनर यूज़ कर सकते हैं, लेकिन कांच या सिरेमिक का कंटेनर सबसे बेस्ट होता है। मैंने यहाँ ये कांच का कंटेनर ले लिया है। इसे अच्छे से धोकर पोंछकर एक घंटे के लिए धूप में रख दिया है। धूप में रखने से कंटेनर पूरी तरह से साफ़ हो जाता है और सूख जाता है। इसी तरह से इसमें यदि कोई जर्म्स है तो वो भी मर जाते हैं। कंटेनर जब पूरी तरह से ठंडा हो जाए तभी इसमें अचार भरे, क्योंकि धूप में रखने से कंटेनर काफ़ी गर्म हो जाता है। कंटेनर में अचार भरते समय एक बात का ध्यान रखें, कंटेनर को पूरा नहीं भरें, थोड़ा सा खाली रखें।
कंटेनर के ढक्कन की हमेशा साफ़ सफाई करते रहे। कंटेनर के ऊपर जो भी मसाला आदि लग जाता है इसे हमेशा पोंछते रहे। इसके लिए आप साफ़ कपड़ा या टिश्यू पेपर का यूज़ कर सकते हैं। अचार निकालने के लिए हमेशा सूखे और साफ़ चम्मच का ही यूज़ करें। अचार के कंटेनर को हमेशा सूखी और साफ़ जगह पर ही रखें। इसे नमी वाली जगह से दूर रखें। अचार को कभी भी हाथों से निकालने की कोशिश ना करें। ये सारी बहुत ही छोटी छोटी बातें होती हैं, लेकिन अगर इन पर ध्यान ना दिया जाए तो अचार ख़राब हो जाता है। यदि आप इन सारी बातों का पालन करते हैं तो आपके हाथों से बना हुआ अचार कभी भी ख़राब नहीं होगा, सालों साल अच्छा रहेगा। फ्रेंड्स, यदि आपको भी आम के अचार बहुत ज़्यादा पसंद है और आप आम के अचार की नई नई रेसिपीज़ देखना चाहते हैं तो मैंने आपके लिए आम के अचार की बहुत सारी वीडियो ऑलरेडी अपलोड कर दी है। इनकी रेसिपी आप मेरे चैनल nishamadhurima Recipes पर देख सकते हैं और मैं आपके लिए इन सभी का लिंक ऊपर आई बटन में दे रही हूँ। यहाँ क्लिक करके आप इन सारी रेसिपीज़ को देख सकते हैं। इसी के साथ यदि आप आम की और भी नई नई रेसिपीज़ देखना चाहते हैं, जैसे कि मैंगो आइसक्रीम, आम की चटपटी कैरी, आम का पापड़, मैंगो बर्फ़ी, इस तरह से यदि आप और भी नई नई रेसिपीज़ देखना चाहते हैं तो इनकी लिंक भी मैं ऊपर आई बटन में दे रही हूँ। यहाँ क्लिक करके आप इन सारी रेसिपीज़ को देख सकते हैं। और हाँ दोस्तों, मैंने आपके लिए अचार को स्टोर करने का एक डिटेल में वीडियो बनाया है। आपके लिए मैं इस वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रही हूँ। यहाँ क्लिक करके आप इन सारे वीडियोस को देख सकते हैं। अगर आप मुझे कोई सुझाव देना चाहते हैं या फिर मुझसे कोई सवाल पूछना चाहते हैं तो मुझे कमेंट्स करके ज़रूर बताइए। अगर आपको आज की हमारी ये रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ हमारे वीडियो को लाइक कीजिए और अपने फ्रेंड्स के साथ ज़्यादा से ज़्यादा इसे शेयर कीजिए। इस वीडियो को पूरा देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। तब तक अपना ध्यान रखिए। नमस्ते।